दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि हमारे सूरज से सबसे करीब वाला स्टार proxima centauri है। सूरज से चार पॉइंट दो चार लाइट ईयर्स दूर ये स्टार इस असीम यूनिवर्स में हमारा पड़ोसी कहा जा सकता है। पर मेरे दोस्त, क्या आपने कभी ये सोचा है कि इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर कौन आता है? मतलब कि proxima centauri के बाद कौन सा स्टार है जो कि सूरज के सबसे नियरेस्ट है, और उसके बाद उसके तीसरे नंबर पर कौन आता है? अगर आपको मालूम है तो नीचे कमेंट करके अभी लिखो, और अगर नहीं पता तो वीडियो को एंड तक देखना। अब दोस्तों, अगर हम सूरज के अराउंड बीस लाइट ईयर्स की रेडियस में बात करें तो यहाँ पर चौरानवे स्टार सिस्टम्स मौजूद है, जिनमें एक सौ इकतीस स्टार्स देखने को मिलते हैं। हालांकि इनमें से सिर्फ बाईस तारे ही इतने ज्यादा ब्राइट है कि हम उन्हें बिना किसी टेलीस्कोप के देख पाते हैं। और इनमें से अस्सी स्टार्स रेड ड्वार्फ स्टार है, छह व्हाइट ड्वार्फ है और इक्कीस ब्राउन ड्वार्फ है और कुछ हमारे सूरज की साइज के नॉर्मल स्टार है। अब आज की इस वीडियो में मैं आपको हमारे सूरज से सबसे करीब मौजूद दस तारों की सैर कराने वाला हूँ। साथ ही हम जानेंगे कि क्या ये स्टार सिस्टम हमारा फ्यूचर होम हो सकता है। तो हेलो गाइस, मैं हूं Kaushik और चलिए आज सैर करते हैं Solar system के गली मोहल्ले की। नंबर टेन, ross एक सौ चौवन। दोस्तों, सैजिटेरियस कॉन्स्टेलेशन में मौजूद ये तारा पृथ्वी से करीब नौ पॉइंट छह नौ लाइट ईयर्स की दूरी पर मौजूद है। बात करें इसकी साइज की तो ये हमारे सूरज के कंपैरिजन में वन बाई फोर्थ है और इसका मास हमारे सूरज का सिर्फ सत्रह परसेंट है। ये एक वेरिएबल स्टार है जिसकी ब्राइटनेस लगातार चेंज होती रहती है और साथ ही इसकी ब्राइटनेस इतनी कम है कि हम पृथ्वीवासी इसे बिना टेलीस्कोप के देख ही नहीं सकते। वैज्ञानिकों की माने तो ये स्टार अभी काफी यंग है और इसको बने अभी महज सौ करोड़ साल भी नहीं हुए हैं और यही कारण है कि इसके अराउंड हमें कोई भी प्लैनेट देखने को नहीं मिलता। ross एक सौ चौवन के बारे में एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये लगातार हमारे सूरज के करीब आता जा रहा है और आने वाले एक लाख संतावन हजार सालों में इसकी सूरज से डिस्टेंस सिर्फ और सिर्फ six point three nine light years की बचेगी। नंबर नाइन, ग्लीज सिक्सटी फाइव। दोस्तों, अब जहां ross एक सौ चौवन एक सिंगल स्टार था, वहीं Gliese sixty five star system एक बाइनरी स्टार सिस्टम है। इस स्टार सिस्टम को साल नाइनटीन फोर्टी एट में American astronomer William Jacob Luyten ने खोजा था और इसीलिए इसे लुइटेन सेवन ट्वेंटी सिक्स एट के नाम से भी जाना जाता है। यह स्टार सिस्टम पृथ्वी से आठ पॉइंट सात लाइट ईयर्स दूर सीटस कॉन्स्टेलेशन में मौजूद है। अब बात करें इसके साइज और मास की तो इसके दोनों ही स्टार्स हमारे सूरज के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा छोटे हैं। इन दोनों की साइज सूरज से सिर्फ टेन परसेंट ही है और मास भी टेन टू फोर्टीन परसेंट के आसपास ही है। अब ross एक सौ चौवन की तरह ही ये भी वेरिएबल स्टार्स है और इतने फेंट है कि हम पृथ्वी से इन्हें नेकेड आई से ऑब्जर्व नहीं कर सकते।
ग्लीज सिक्सटी फाइव में हमें कोई भी प्लैनेट देखने को नहीं मिलता है, जो इस बात का प्रूफ है कि ये स्टार सिस्टम अभी काफी नया है। पर वैज्ञानिकों की माने तो आने वाले कुछ सालों में यह स्टार सिस्टम एक बड़ी तबाही देखने वाला है। आज से करीब इकतीस हजार पांच सौ सालों के बाद ग्लीज सिक्सटी फाइव अपने करीबी स्टार एप्सिलॉन इरिडेनी से एक लाइट ईयर से भी कम की डिस्टेंस पर पहुंच जाएगा और ऐसे में इन दोनों स्टार सिस्टम में तबाही मच जाएगी। हो सकता है कि हमें इन स्टार्स के बीच टक्कर देखने को मिले और ये दोनों स्टार सिस्टम्स बर्बाद हो जाए, या फिर ये आपस में मिलकर एक ट्राइनरी स्टार सिस्टम का फॉर्मेशन कर ले। Number eight, Canis Majoris. दोस्तों कैनिस मेजोरिस ये भी एक बाइनरी स्टार सिस्टम है जो पृथ्वी से आठ पॉइंट पाँच आठ लाइट ईयर्स दूर कैनिस मेजर कॉन्स्टेलेशन में स्थित है। अब इसके पहले स्टार अल्फा कैनिस मेजोरिस के बारे में तो आपने जरूर सुना होगा। इसे हम सीरियस के नाम से भी जानते हैं और ये पृथ्वी के आसमान में दिखने वाला सबसे चमकदार तारा है। ये सूरज से वन पॉइंट सेवन टाइम्स ज्यादा बड़ा है और इसका मास हमारे सूरज से डबल है। सीरियस की ब्राइटनेस हमारे सूरज के कंपैरिजन में पच्चीस गुना ज्यादा मानी जाती है और ये पृथ्वी के आसमान में दिखने वाले दूसरे सबसे चमकदार तारे कैनोपस से डबल से भी ज्यादा ब्राइट है। इस स्टार सिस्टम का दूसरा स्टार जिसे सीरियस बी कहा जाता है वो सूरज की रेडियस का zero point zero zero eight percent ही है। मतलब ये बहुत ज्यादा ही छोटा है, पर इसका मास हमारे सूरज के बराबर मास का है। अब अगर हम मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी की बात करें तो वैज्ञानिकों ने आज तक इस स्टार सिस्टम में किसी भी प्लैनेट की डिस्कवरी नहीं की है। पर अफ्रीका के माली में रहने वाले डोगन ट्राइब के लोग इसको लेकर अलग ही दावा करते हैं। डोगन ट्राइब के लोगों का कहना है कि वहां पर तीन स्टार्स मौजूद है। उनका यह दावा तब भी मौजूद था जब मॉडर्न science ने सीरियस बी यानी कि इस स्टार सिस्टम के सेकेंड स्टार की खोज भी नहीं की थी। हबल स्पेस टेलीस्कोप से देखने के बाद भी हमें उस स्टार सिस्टम में कोई प्लैनेट या थर्ड स्टार नहीं मिला है। पर डोगन जनजाति का दावा है कि इसी थर्ड स्टार के अराउंड न्यान नाम का एक प्लैनेट है जहां से एलियंस उनसे मिलने आते थे और उन्हें knowledge दिया करते थे। अब यार ये क्लेम्स कितने सच है ये तो मैं नहीं कह सकता। अब अगर ये सच है तो इन लोगों की एस्ट्रोनॉमिकल knowledge काफी हाई है। Number seven, Lalande two one one eight five. दोस्तों पृथ्वी से आठ पॉइंट तीन नौ लाइट ईयर्स दूर उर्सा मेजर कॉन्स्टेलेशन में स्थित इस तारे को ग्लीज फोर वन वन और H D nine five seven three five के नाम से भी जाना जाता है। इसे साल अठारह सौ एक में फ्रेंच एस्ट्रोनॉमर जेरोम लालांदे ने खोजा था। अब दोस्तों ये एक रेड ड्वार्फ स्टार है जिसका साइज और मास सूरज से करीब चालीस परसेंट है और ये मेनली इंफ्रारेड रेडिएशन को एमिट करता है। अब यहाँ पर टोटल तीन Planets होने की बात कही जाती है जो पृथ्वी के कंपैरिजन में काफी बड़े हैं। हालांकि इनमें से किसी भी स्टार को हमारे फ्यूचर होम के लिए हैबिटेबल नहीं कहा जा सकता। ग्लीज फोर वन वन बी जो कि इस स्टार के सबसे करीब वाला प्लैनेट है, उसका एवरेज टेम्परेचर करीब सौ डिग्री सेल्सियस है, जिसमें हम इंसान सर्वाइव नहीं कर सकते।
Number six, Wolf three five nine. अब दोस्तों इस वाले स्टार को हम स्टार कह रहे हैं, वही इसके लिए बहुत बड़ी बात है क्योंकि इसका मास और साइज कुछ ज्यादा ही कम है। सूरज के कंपैरिजन में इसका मास ग्यारह परसेंट है और रेडियस सिर्फ और सिर्फ चौदह परसेंट है। पृथ्वी से सात पॉइंट नौ लाइट ईयर्स दूर लियो कॉन्स्टेलेशन में स्थित ये स्टार इतना ज्यादा फेंट है कि इसे नॉर्मल टेलीस्कोप से भी नहीं देखा जा सकता। अब इसे देखने के लिए हमें एडवांस्ड टेलीस्कोप की नीड होती है। इस स्टार की एज अभी कुछ पैंतीस करोड़ साल की है और इसके अराउंड दो Planets डिस्कवर किए गए हैं। हालांकि इन दोनों Planets को हैबिटेबल नहीं माना जाता और यहाँ लाइफ कंडीशंस के भी कोई भी साइंस नहीं है। Number five, Y zero eight five five zero seven one four. दोस्तों Y zero eight five five zero seven one four एक सब ब्राउन ड्वार्फ स्टार है। ये ऐसे स्टार होते हैं जो बनते तो स्टार की तरह ही है पर उनका मास एक प्लैनेट की तरह ही बहुत कम होता है। अब अगर हम इस स्टार के मास की बात करें तो ये जुपिटर के मास से कुछ तीन या दस गुना से ज्यादा ही होगा। अब दोस्तों इतने मास के तो हम यूनिवर्स में Planets डिस्कवर कर चुके हैं। ये पृथ्वी से seven point four three light years दूर हाइड्रा कॉन्स्टेलेशन में स्थित है और इसकी सबसे खास बात है इसका टेम्परेचर। जी हाँ दोस्तों, एक सब ब्राउन ड्वार्फ होने के कारण इसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा कम है। नंबर्स में बताऊं तो ये करीब माइनस फोर्टी एट डिग्री सेल्सियस है, जिसके बाद ये इंटरस्टेलर स्पेस में खोजा गया आज तक का one of the coldest object बन जाता है। Number four, Luhman sixteen. दोस्तों पृथ्वी से छह पॉइंट पाँच लाइट ईयर्स दूर वेला कॉन्स्टेलेशन में स्थित इस Star system में हमें एक नहीं बल्कि दो दो ब्राउन ड्वार्फ्स की जोड़ी देखने को मिलती है, जिनका नाम लुमान सोलह ए और सोलह बी रखा गया है। अब सोलह ए का मास जुपिटर से तैंतीस पॉइंट पाँच टाइम्स है और सोलह बी का मास अट्ठाईस पॉइंट छह टाइम्स है। अब ये दोनों स्टार साठ से अस्सी करोड़ साल की एज की है। अब बात करें इन दोनों के बीच की डिस्टेंस की तो ये करीब तीन पॉइंट पाँच एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स की है और इन्हें एक दूसरे की ऑर्बिट करने में सत्ताईस साल का समय लग जाता है। इन्हें पेंसिल्वेनिया स्टेट यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर केविन लोमान के द्वारा साल दो हज़ार नौ से दो हज़ार तेरह के बीच खोजा गया था और ये हमारे सूरज से सबसे करीब वाले ब्राउन ड्वार्फ्स हैं। इनका टेम्परेचर काफी ज्यादा कम है और फिलहाल तक हमें इनके अराउंड किसी भी प्लैनेट का पता नहीं चला है। Number three, Barnard star. दोस्तों बार्नार्ड स्टार पृथ्वी से पाँच पॉइंट नौ छह लाइट ईयर्स दूर ऑफ्यूकस कॉन्स्टेलेशन में स्थित एक रेड ड्वार्फ स्टार है। इसका मास सूरज का चौदह परसेंट है और रेडियस हमारे सूरज की करीब वन बाई फिफ्थ है। अब वुल्फ थ्री फाइव नाइन की तरह ही ये स्टार भी काफी फेंट है और आसमान में बिना टेलीस्कोप के नहीं देखा जा सकता। वैज्ञानिकों के अनुसार बार्नार्ड स्टार की एज सात सौ से लेकर बारह सौ करोड़ साल के बीच है, जबकि हमारे सूरज की एज अभी कुछ चार सौ पचास करोड़ साल की ही मानी जाती है। और इस तरह बार्नार्ड स्टार की गिनती मिल्की वे के ओल्डेस्ट स्टार में होती है।
बात करें Planets की तो साल दो हज़ार अठारह में इसके अराउंड एक प्लैनेट खोजा गया था जो पृथ्वी से three point two three times ज्यादा बड़ा है। ये एक आइसी प्लैनेट है जहां का surface temperature minus one seventy degree Celsius माना जाता है और यहां लाइफ की कोई भी पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट नहीं करती है। हालांकि आपको बता दूं कि साइंटिस्ट फिलहाल इस प्लैनेट के एग्जिस्टेंस को लेकर भी श्योर नहीं है। Number two, alpha Centauri. दोस्तों अब बात करते हैं पृथ्वी से महज चार पॉइंट तीन सात लाइट ईयर्स दूर सेंटोरस कॉन्स्टेलेशन में स्थित triple star system Alpha Centauri की। अब दोस्तों इसमें तीन स्टार्स हैं, alpha centauri ए जिसका नाम है रिजिल कैंटोरस, alpha centauri बी जिसे कहते हैं टोलीमन और alpha centauri सी जो है हमारा proxima centauri. पहले दो स्टार्स एक दूसरे को ऑर्बिट करते हैं और अपने आप में एक बाइनरी Star system को बनाते हैं, इसीलिए मैंने नंबर टू पर इन दोनों स्टार्स को रखा है। और नंबर वन पर बात करेंगे proxima centauri की, जो इस बाइनरी Star system से काफी दूरी पर स्थित है। अब दोस्तों सबसे पहले यहां बात कर लेते हैं रिजिल कैंटोरस की। दोस्तों ये स्टार हमारे सूरज की साइज का है और इसका मास सूरज से करीब इक्कीस परसेंट ज्यादा है। रिजिल कैंटोरस को एक प्लैनेट ऑर्बिट करता है जो पृथ्वी से नौ गुना ज्यादा बड़ा है और फिलहाल तक इसका एग्जिस्टेंस कंफर्म्ड नहीं है। दूसरी तरफ टॉलीमन की साइज और मास दोनों ही सूरज के करीब नब्बे परसेंट बैठते हैं और इसके अराउंड भी एक अनकंफर्म्ड प्लैनेट ऑर्बिट करता है। अब इन दोनों स्टार्स को collectively Alpha Centauri A B नाम दिया गया है और ये दोनों मिलकर पृथ्वी के आसमान में मौजूद थर्ड ब्राइटेस्ट स्टार का फॉर्मेशन करते हैं। Number one, Proxima Centauri. अब दोस्तों वैसे तो हर लिस्ट में नंबर वन को लेकर बहुत ज्यादा सस्पेंस होता है, पर antariksh tv के रेगुलर व्यूअर्स इसके बारे में सब कुछ पहले से ही जानते हैं। चार पॉइंट दो चार लाइट ईयर्स की डिस्टेंस के साथ ये हमारे सूरज का क्लोजेस्ट नेबर है। अब दोस्तों proxima centauri एक red dwarf main sequence star है जिसका मास सूरज का बारह परसेंट है और रेडियस पंद्रह परसेंट है। alpha centauri ए बी के कंपैरिजन में यह Solar system के काफी आउटर में स्थित है और इसीलिए इस लिस्ट में मैंने इसे अलग से कंसीडर किया है। proxima centauri स्टार के अराउंड हमें तीन Planets देखने को मिलते हैं, जिनमें से एक की साइज पृथ्वी की सिर्फ उनतीस परसेंट है, एक पृथ्वी के ही साइज का है और एक पृथ्वी से सात गुना ज्यादा बड़ा है। proxima centauri बी जो कि इस स्टार का सबसे करीब वाला प्लैनेट है, वो इसके हैबिटेबल जोन में आता है और वैज्ञानिकों की माने तो यहाँ पर लिक्विड वाटर भी मौजूद हो सकता है। Now hopefully आने वाले समय में हम इस Star system की सैर जरूर करेंगे और क्या पता हम यहाँ अपना फ्यूचर होम भी खोज ले। वैसे दोस्तों ये वाला टॉपिक मैंने कमेंट बॉक्स में मिले सजेशंस को लेकर बनाया था, तो अगर आप भी अपने पसंद के वीडियोस देखना चाहते हो चैनल पे तो नीचे कमेंट करके अपने अपने पसंद के टॉपिक्स जरूर लिखना। अगर उनमें से कोई मुझे टॉपिक अच्छा लगा तो डेफिनेटली उस पर वीडियो जरूर आएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आज के इस वीडियो से आपने काफी कुछ नया सीखा होगा। अगर सीखा तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर शेयर करना। तो अगर आप नए हो चैनल पे और इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना ताकि आप देख सको हमारे वीडियो सबसे पहले। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।